So hello everyone, welcome back to this YouTube channel. So students, last lecture में हमने क्वेश्चन नंबर फोर कर दिया फिनिश। आज हम स्टार्ट करेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव से, देखते हैं कितने क्वेश्चन कर सकते हैं। सो स्टूडेंट्स, जो क्वेश्चन नंबर फाइव, इसमें देखो क्या लिखा है, आपके सामने क्वेश्चन दिखाई दे रहा होगा। If A is equal to one two three four, B is equal to three four five six and C is equal to four five six seven eight and आपको दिया यूनिवर्सल सेट एक्स। तो यहाँ पे सोल्यूशन मैं स्टार्ट करता हूँ, ठीक है। बहुत आसान क्वेश्चन है, आपको लग रहा होगा डिफिकल्ट, मतलब लेंदी इन द सेंस तो सेवन क्वेश्चंस दिए हैं। अरे भाई सात क्वेश्चन दे, इसका मतलब ये नहीं होता कि आपको एग्जाम में भी सात क्वेश्चन देंगे, नो, राइट। तो सोल्यूशन में मैं यहाँ पे क्या बोलना चाहता हूँ कि जो मेरे पास क्वेश्चन है, मेरे पास ए दिया है। सो स्टूडेंट सेट ए की वैल्यू यहाँ पे क्या है, yes one two three four, one two three and four. उसके बाद बी की वैल्यू क्या है, बोलो बी की value three four five six, three comma four comma five comma six and C, C की वैल्यू क्या है स्टूडेंट्स, फोर फाइव सिक्स सेवन eight. सारी वैल्यू प्रॉपर लिखना, फोर फाइव सिक्स सेवन eight, सारी वैल्यू मैं पहले लिख रहा हूं। उसके बाद जो एक्स है गाइस, यहाँ पे एक्स क्या होगा आपका यूनिवर्सल सेट, ठीक है, तो कंफ्यूज नहीं होना। One two three four five six seven eight nine and ten. बहुत सारे बच्चे इंटरवल में डिफिकल्टी फील कर रहे हैं, बच्चों टेंशन मत लो, इंटरवल भी मैं एक बार फिर से आपको बता दूंगा। So one two three four, then three four five six, then four five six seven eight, उसके बाद एक्स आ गया। अब जो हमें पहला प्रूफ करना है, बोलो पहला मुझे क्या प्रूफ करना है, पहला प्रूफ करना है A union B intersection C. दिखाई दे रहा है सबको? यस, ये फर्स्ट वन की मैं बात कर रहा हूं। A union B intersection C is equal to A union B intersection A union C. तो उस चीज को ध्यान में रखते हुए मुझे लेफ्ट हैंड साइड निकालना है। सो लेफ्ट हैंड साइड निकालने के लिए हम लोग क्या निकालना पड़ेगा, पहले ब्रैकेट। तो ब्रैकेट हमें कौन है स्टूडेंट्स, बी इंटरसेक्शन सी। तो पहले हम क्या निकाल लेते हैं, बी इंटरसेक्शन सी। अब ये सारी चीजें तो हमको पता है कैसे निकालना है बी इंटरसेक्शन सी। यस, जो बी और सी के अंदर कॉमन एलिमेंट है, तो बेटा बी और सी में देखो कॉमन एलिमेंट कौन कौन है, थ्री फोर फोर, फोर कॉमन है यहाँ पे, दोनों में फोर कॉमन है, यहां चेक करो ये फोर और ये फोर, सही ना। उसके बाद फाइव भी कॉमन है, उसके बाद बी और सी में सिक्स भी कॉमन, लेकिन थ्री सेवन एट कॉमन नहीं है। सो, मेरे कहने का मतलब यहाँ पे ये होता है कि फोर फाइव एंड सिक्स ये बी और सी में कॉमन है, तो उनके इंटरसेक्शन में आ जाएगा। अब क्या निकालते हैं, A union B intersection C. तो अगर A union B intersection C लेना है मतलब क्या होता है, ए के सारे एलिमेंट और बी इंटरसेक्शन सी के सारे एलिमेंट ले लेंगे। भाई ए के एलिमेंट क्या क्या है, वन है, टू है, थ्री है, फोर है, बराबर। उसके बाद बी इंटरसेक्शन सी के एलिमेंट क्या है, फोर फाइव सिक्स, लेकिन फोर तो ऑलरेडी पहले से आ चुका है हमारे पास, तो फोर ना लिख करके बाकी लिखो फाइव एंड सिक्स। देखा आपने। So A union B intersection C का मतलब क्या होता है, ए के सारे एलिमेंट लेने हैं, उसके बाद B intersection B intersection C के सारे एलिमेंट लेने हैं। बट सारे एलिमेंट लेते समय मेक श्योर that कि कोई एलिमेंट डबल नहीं होना चाहिए, मतलब कोई एलिमेंट दो बार नहीं आना चाहिए, ठीक है। सी हो गया हमारा A union B intersection C, इसको हम बोल देते हैं इक्वेशन वन, चलेगा? यस। अब राइट हैंड साइड में क्या है स्टूडेंट्स, देखो ना सब लोग, ए यूनियन बी और ए यूनियन सी, फिर बाद दोनों का इंटरसेक्शन। तो पहले निकाल लेते हैं ए यूनियन बी। तो बोलो ए और बी का यूनियन निकाल रहे हैं, तो ए और बी में कौन कौन है, ए में है वन टू थ्री फोर, पहले लिख दो उसको, क्योंकि यूनियन मतलब सिंपल दोनों के एलिमेंट लिख डालो पूरे के पूरे, वन टू थ्री एंड फोर। फिर बी में कौन है बेटा, three four five six, three four तो आ चुका है, तो बचा क्या, फाइव एंड सिक्स। देखा आपने। फिर ए यूनियन सी निकाल लेते हैं, A union C. So A union C मतलब ए और सी के कॉमन एलिमेंट, तो ए के कॉमन एलिमेंट वन है, टू है, थ्री है, फोर है। फिर सी में कौन है बेटा, four five six seven eight, four five six seven eight. अरे four five six seven eight मतलब क्या हो जाएगा, फोर तो आ चुका है, तो कौन आएगा, फाइव सिक्स सेवन एंड एट। देखा आपने। सो ए यूनियन बी और ए यूनियन सी भी निकाल दिया। अब रूल के हिसाब से उनका क्या निकालना है, इंटरसेक्शन। तो A union B intersection A union C. तो बेटा ए यूनियन बी और ए यूनियन सी का क्या निकालते हैं, इंटरसेक्शन। इंटरसेक्शन जो कॉमन एलिमेंट है, वन वन कॉमन है, यस, टू टू कॉमन है, यस, अरे थ्री कॉमन है, जी हाँ थ्री भी कॉमन है, four common yes, five common yes, six common yes, लेकिन सेवन एट कॉमन नहीं है। तो अगर सेवन एट कॉमन नहीं है तो सेवन एट को हम नहीं लेंगे। So now this is my A union B intersection A union C, जो कि हमारा क्या है स्टूडेंट्स, जी हाँ अगर आप ध्यान से देखोगे ये हमारा क्या है बच्चों, राइट हैंड साइड। तो लेफ्ट हैंड साइड हमारा इक्वेशन नंबर वन है और right hand side equation number two हो गया। तो अभी हम क्या बोलने वाले हैं, फ्रॉम वन एंड टू, पहले चेक तो कर लो सेम है कि नहीं। तो इसमें क्या है वन टू, मतलब A union B intersection C में क्या है वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, यहां पे भी वन टू थ्री फोर। क्या बात है, क्या बात है, इसका मतलब ये दोनों एलिमेंट क्या हो गए बेटा, दोनों सेम हो गए, ठीक है। From one and two, A union B intersection C is equal to A union B intersection A union C. देखा, सो आपने इस तरीके से पहला वाला क्वेश्चन कर दिया। सो स्टूडेंट्स अगर आपने पहला क्वेश्चन कर दिया तो सेकंड क्वेश्चन मैं नहीं करूंगा। क्या एक्सपेक्ट करते हो, सारे क्वेश्चन करूंगा? नहीं, क्योंकि बेटा देखो जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करोगे तब तक मजा नहीं आएगा। जैसा कि हमने सेकंड फर्स्ट वाले में क्या निकाला, पहले बी इंटरसेक्शन सी, बाद में ए के साथ में उसका यूनियन, फिर राइट हैंड साइड में A union B, A union C निकाल करके उनका इंटरसेक्शन। उसी तरीके से अगर मैं सेकेंड वाले की बात करूंगा, ध्यान देना, अगर मैं सेकेंड वाले की बात करूंगा तो पहले क्या निकालेंगे, बी यूनियन सी, जो भी वैल्यू आएगी उसका ए के साथ में इंटरसेक्शन। ये हो गया हमारा पार्ट। फिर क्या निकालेंगे बेटा, ए इंटरसेक्शन बी अलग से, ए इंटरसेक्शन सी अलग से, बाद में क्या कर देंगे उनका यूनियन। देखा आपने, तो ये क्वेश्चन आप खुद से ट्राई करो, चलेगा? यस। तो ये जो क्वेश्चन था इसको मैंने दे दिया आपको होमवर्क। चलो नेक्स्ट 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 नेक्स्ट। तो इतना होने के बाद जो हम अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं, सो अगला क्वेश्चन क्या होगा बच्चों, ध्यान दो सभी आप लोग, क्लियर? चलो चलो जस्ट एक मिनट में थोड़ा सा इसको ऊपर कर देता हूं। हाँ, सो क्वेश्चन नंबर वन के बाद, क्वेश्चन नंबर वन के बाद अब आता है क्वेश्चन नंबर टू। तो क्वेश्चन नंबर टू तो मैंने होमवर्क दे दिया, तो आपका जो टू है वो बोलो क्या है आपका होमवर्क, ठीक है, होमवर्क। फिर आते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री के पास, ठीक है। अभी डेटा थोड़ा सा हम लोग उसको नीचे कर लेते हैं, नहीं तो क्या होता है मजा नहीं आएगा। चलेगा स्टूडेंट्स, थोड़ा सा इसको मैं सेलेक्ट करके यस नीचे की तरफ कर लेता हूँ। चलो, क्योंकि एलिमेंट चाहिए ना हमें, और क्या, ये थोड़ा परेशान कर रहा है मुझे जरा। चलो चलो क्वेश्चन नंबर थर्ड करते हैं। सो एवरी टाइम ध्यान देना, थर्ड की बात करेंगे तो ए यूनियन बी का डैश इज इक्वल टू, मुझे क्या निकालना है बच्चे यहाँ पे, ध्यान से देखो सब लोग, मुझे यहाँ पे सॉल्व करना है ए यूनियन बी का whole dash which is equal to A dash intersection B dash. So उसके लिए पहले लेफ्ट हैंड साइड सॉल्व करेंगे। And guys left hand side solve करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, ए यूनियन बी का होल डैश निकालेंगे। तो पहले ए यूनियन बी तो निकाल लो। अब डायग्राम देखो, यहां पे ऑलरेडी आपके पास है ए और बी, तो मैं बार बार ऊपर नहीं जाऊंगा, आपने लिखा ही है ऑलरेडी। सो स्टूडेंट्स हमारे पास जो ये ए यूनियन बी है, सो ए यूनियन बी कैसे आएगा, ए के सारे एलिमेंट मतलब वन टू ऑलरेडी हमने ऊपर निकाला हुआ है, फिर थ्री फोर फाइव सिक्स में थ्री फोर तो आ चुका है, फाइव एंड सिक्स। अब आपको निकालना है ए यूनियन बी का कॉम्प्लीमेंट। क्यों भाई?
यहाँ पे डैश बोल दिया मतलब क्या है, कॉम्प्लीमेंट। और जब कभी भी बोलेगा कॉम्प्लीमेंट तो किसके पास जाना है, यूनिवर्सल सेट के पास। अरे किसके पास जाना है, यूनिवर्सल सेट के पास। तो आप क्या बोलोगे, ए यूनियन बी डैश का कॉम्प्लीमेंट मतलब क्या हो जाएगा, all the elements of universal set, लेकिन वो ए यूनियन बी में नहीं होना चाहिए। तो देखा जाए तो यूनिवर्सल सेट का one two one two three four five six, ये छह नंबर ए यूनियन बी में आते हैं। मतलब ए यूनियन बी के डैश में या कॉम्प्लीमेंट में ये छह वैल्यूज नहीं आएंगी। कौन कौन नहीं आएगा, वन टू थ्री फोर फाइव six. तो कौन आएगा जो बचा है बेटा, बचा कौन है, सेवन है, एट है, नाइन है, टेन। तो seven comma eight comma nine comma ten. बहुत आसान है, देखो ऑलरेडी मैंने ये सब चीजें आपको सिखाई हुई हैं ऑपरेशन ऑन सेट्स, ठीक है, उसको अच्छे से सीखो यार। देखो इतना भी चीजें आसान नहीं है कि आप बैठे और हो जाए, थोड़ा दिमाग तो लगाना पड़ेगा ना आपको। यस एंड गाइस ये जो लेक्चर है आपको पता है कि एवरीडे फाइव पी एम शाम को पांच बजे आता है, तो अपने सारे दोस्तों में शेयर कर दो भाई कि पांच बजे का लेक्चर हमारा होता ही रहता है। यस आगे बढ़े, चलो आगे बढ़ते हैं। सो ए यूनियन बी का होल डैश आ गया। अब क्या निकालते हैं, ए डैश। ओके तो ए डैश मतलब again all the elements of X but not belongs to A, right ना, all the elements of X but not belongs to A. Complement ऐसे होता है, मतलब यूनिवर्सल सेट के वो सारे एलिमेंट लेने हैं लेकिन वो ए में नहीं होने चाहिए, वही होता है ए कॉम्प्लीमेंट। तो बेटा ए कॉम ए के अंदर कौन कौन है, वन टू थ्री फोर। ए के अंदर कौन कौन है, वन टू थ्री फोर। तो अपने जो यूनिवर्सल सेट है, अगर आपने ध्यान से देख रहे हो यहाँ पे डायग्राम के अंदर, तो यूनिवर्सल सेट में ए के चार एलिमेंट निकाल दो, मतलब वन टू थ्री फोर निकाल दिया, तो क्या बचा सर, फाइव सिक्स सेवन एट नाइन टेन बचा। तो वही तो मेरे ए कॉम्प्लीमेंट है, तो five six seven eight nine and ten. फिर निकालते हैं बी कॉम्प्लीमेंट। तो बेटा बी कॉम्प्लीमेंट मतलब all the elements of X, लेकिन उसमें से जो भी बी के अंदर होगा उसको मत उठाना। तो बोलो बी के अंदर कौन कौन है, चेक कर लेते हैं भाई। तो बी के अंदर है four five six seven eight, four five six seven eight. तो ये बी के अंदर है तो बी कॉम्प्लीमेंट में नहीं आएंगे, समझ गए, बी कॉम्प्लीमेंट में नहीं आएंगे। तो कौन कौन आएगा, one two three nine ten, yes, तो one comma two comma three and nine ten. चलो ओके, अब मुझे क्या निकालना है जरा ध्यान देना। ए यूनियन बी का डैश सेवन एट नाइन टेन बराबर था, आ, एक मिनट, मैंने थोड़ा गलती से बच्चों यहाँ पे मैंने ए कॉम्प्ली बी कॉम्प्लीमेंट निकालते समय सी को देख लिया, गलती से हो गया ये, सॉरी सॉरी गाइस। यहाँ देखो, यहाँ देखो Okay sorry for that. यहां देखो क्या है गाइस, बी में तो है थ्री फोर फाइव सिक्स, तो थ्री फोर फाइव सिक्स देखा आपने, इनको लेना है। कई लोग सोच रहे हैं सर को कैसे मालूम पड़ा कुछ गलती हो गई, बेटा वो थोड़ा सा बोलते हैं जब आप खुद प्रैक्टिस करोगे तो आपको भी समझ जाएगा क्यों गलती कहां पे कैसे हो रही है। सो हमने बी का थ्री फोर फाइव सिक्स हटा दिया, तो क्या बचा एक्स में वन टू सेवन एट नाइन टेन, लिख दो वो बी कॉम्प्लीमेंट में one two seven eight nine and ten. तो हमारे पास A dash and B dash आ चुका है। सो मेरे बच्चों अगर ए डैश बी डैश आ गया है, सो हम लोग क्या निकालेंगे इसका intersection. So A dash intersection B dash, दोनों में कॉमन एलिमेंट कौन कौन है सर, सेवन है, उसके बाद एट, फिर नाइन, फिर टेन, लेकिन फाइव सिक्स वन टू नहीं है, तो seven eight nine and ten. Check करो, इसको बोल दो इक्वेशन नंबर वन टू दिया था ना, इसको दे दो थ्री और इसको दे दो फोर, तो बोलो थ्री और फोर में क्या हो रहा है, फ्रॉम थ्री एंड फोर। क्या समझ में आ रहा है कि ए यूनियन बी का whole dash which is equal to A intersection A dash intersection B dash. A union B का whole dash is equal to A dash intersection B dash. Clear? So इस तरीके से हमने इस क्वेश्चन को भी कर दिया solve. Clear guys? Very good. So guys question number third होने के बाद अगेन क्वेश्चन नंबर जो फोर्थ होगा वो मैं आपको दे रहा हूं होमवर्क, ठीक है, क्योंकि सेम उसी तरीके से करना है। क्वेश्चन नंबर फोर क्या होगा आपका होमवर्क। देखो क्योंकि वहां पे क्या दिया है, ए इंटरसेक्शन बी का होल डैश, पहले आप ए और बी के बीच का निकालोगे इंटरसेक्शन, उसका फिर निकालोगे कॉम्प्लीमेंट, एंड बाद में ए डैश बी डैश निकाल करके उसका यूनियन, ठीक है, चलेगा। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव के पास। क्वेश्चन नंबर फाइव क्या है सर? क्वेश्चन नंबर फाइव में दिया है ए इज इक्वल टू, मतलब मुझे निकालना पड़ेगा A intersection B union A intersection B dash. चलेगा चलेगा। सो हमें हमारे पास ए और बी, देखो ए और बी दिया गया है ऊपर, देखो सब लोग क्वेश्चन के अंदर ए और बी, तो ए एंड बी का पहले निकाल लेते हैं इंटरसेक्शन, चलेगा। सो ए और बी का इंटरसेक्शन क्या है बच्चों, वन टू थ्री फोर। क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन के अंदर one two three four three four five six, तो कॉमन क्या है सर, थ्री फोर कॉमन है सर, इंटरसेक्शन मतलब कॉमन एलिमेंट, तो थ्री फोर कॉमन, चलेगा, खत्म। अब ए इंटरसेक्शन बी डैश निकालना है तो पहले ही निकालना पड़ेगा बी डैश। सर अभी तो निकाला बेटा, एग्जाम में कोई एक ही क्वेश्चन देगा, कोई दो ही क्वेश्चन देगा, समझे, इसलिए सब में निकाल के दिखा दो। सो बी डैश, बी डैश क्या हो जाएगा sir, all the elements of X but not belongs to B. तो बी में कौन है, थ्री फोर फाइव सिक्स, बेटा थ्री फोर फाइव सिक्स को हटाओ, अरे थ्री फोर फाइव सिक्स को हटाओ तो बी कॉम्प्लीमेंट क्या हो जाएगा, one two seven eight nine ten, one two seven eight nine and ten, ठीक है, one two seven eight nine ten. अब हमें क्या निकालना है यहाँ पे, A intersection B dash, A intersection B dash. If you want you can write A also, यहाँ पे ए लिख दो बेटा, ए की वैल्यू क्या है one comma two comma three comma four, मैं यहाँ पे बीच में लिख रहा हूँ, ठीक है, चलेगा।
अब मुझे क्या निकालना है यहाँ पे, ए इंटरसेक्शन बी डैश। तो यहाँ पे मेरे पास ए भी है और बी डैश भी है, दोनों का निकालना है इंटरसेक्शन। तो कॉमन एलिमेंट क्या है, वन वन कॉमन है, यस। फिर यहाँ देखो टू टू कॉमन है, जी हाँ। फिर थ्री फोर है, बट यहाँ पे सेवन एट नाइन टेन अब कॉमन नहीं है। सो देखा जाए तो A dash intersection B dash, A intersection B dash में सिर्फ आया वन एंड टू। अब मुझे क्या निकालना है रूल के हिसाब से, ए इंटरसेक्शन बी और ए इंटरसेक्शन बी डैश का union. So A intersection B हमने ऊपर निकाला हुआ है, union A intersection B dash. तो बेटा ए इंटरसेक्शन बी में क्या है आपका थ्री एंड फोर है, और ए इंटरसेक्शन बी डैश में क्या है बेटा आपका वन एंड टू है। चलो ए को दे दो इक्वेशन नंबर वन और इसको बोल दो इक्वेशन नंबर टू। चेक करो वन टू थ्री फोर, यहाँ पे भी वन टू थ्री, आगे पीछे उससे फर्क नहीं पड़ता, बट एलिमेंट सेम आ रहे हैं ना, yes. So from one and two again students A is equal to A intersection B union A intersection B complement या बी डैश, ठीक है। सो इस तरीके से आपने क्वेश्चन नंबर फाइव भी कर दिया, राइट। तो इस तरीके से हमने फाइव किया। अब बात आती है बी की। तो बी पहले क्या निकालोगे, ए इंटरसेक्शन बी जो कि थ्री कॉमा फोर ही आने वाला है, फिर ए कॉम्प्लीमेंट मतलब ए डैश निकाल करके उसका निकाल दोगे इंटरसेक्शन बी के साथ, फिर दोनों का निकालोगे यूनियन, चेक करो बी के इक्वल है क्या, अगर बी के इक्वल है तो हो गया काम, अदरवाइज नहीं, ठीक है। ओके स्टूडेंट्स, चलो very good. So students question number six भी आपका मैं आपको होमवर्क दे दे रहा हूं, ध्यान देना इस चीज को, क्योंकि जो क्वेश्चन नंबर फाइव है आपने तो कर ही लिया है एकदम बढ़िया तरीके से। देखो सब लोग अच्छे से, कोई दिक्कत तो नहीं होनी चाहिए, क्योंकि क्वेश्चन नंबर फाइव मैंने आपको करवा दिया एकदम बढ़िया तरीके से, एकदम आसान तरीके से। और उसके जैसा ही क्वेश्चन नंबर सिक्स है, A intersection B, A dash intersection B निकालो, उसका यूनियन निकालो, फिर चेक करो बी के साथ सेम है कि नहीं। फिर आता है एक लास्ट क्वेश्चन गाइस, सेवेंथ वाला, क्या लिखा है हमारे पास होना चाहिए number of A union B is equal to number of A plus number of B. चलो क्वेश्चन नंबर सेवेंथ करने जा रहा हूं मैं। सो क्वेश्चन नंबर सेवेंथ क्या लिखा है यहाँ पे, ए बच्चा यहाँ पे ए कितना है हमारे पास, one comma two comma three comma four, तो बोलो नंबर ऑफ ए की वैल्यू क्या हो जाएगी, फोर। उसके बाद बी, बोलो यहाँ पे बी कितना हमारे पास, three comma four comma five comma six, three four five six, तो नाउ नंबर ऑफ बी हो जाएगा हमारे पास अगेन फोर। ओके, अब हमारे पास ए यूनियन बी निकालना पड़ेगा। सो ए यूनियन बी मतलब ए और बी के सारे एलिमेंट्स, सो वन टू थ्री फोर। उसके बाद बी में कौन कौन है, three four five six, but three four तो आ चुका है, तो बचा कौन, फाइव एंड सिक्स। अब अगर आपको निकालना है number of A union B तो क्या आएगा, काउंट कर दो। Number of A union B का मतलब क्या होता है बच्चों, उसके अंदर कितने एलिमेंट्स हैं, one two three four five six elements है, तो सिक्स लिख दिया।
इसको मैं बॉक्स बना क्योंकि इसको बोलता हूं इक्वेशन नंबर वन। अब निकालते हैं A intersection B. So A intersection B मतलब व्हाट? ए और बी के कॉमन एलिमेंट। तो बताओ ए और बी में कौन कॉमन है? थ्री फोर। उधर वन टू फाइव सिक्स कॉमन नहीं है तो थ्री फोर कॉमन है। तो कितने एलिमेंट्स हो गए number of A intersection B, मतलब ए इंटरसेक्शन बी के अंदर सर दो element. Clear? So number of A intersection B is equal to two. Okay student, so ये इस तरीके से हमने सारा वैल्यू निकाल दिया। ओके, अब हम लोग क्या करेंगे? यस, अभी हम लोग क्या करेंगे, हम लोग निकालते हैं number of A plus number of B minus number of A intersection B. तो नंबर ऑफ ए कितना है हमारे पास, ऊपर देखो सब लोग फोर, ठीक है। Number of A intersection B क्या है हमारे पास, four, plus number of B भी कितना है बच्चों, फोर, और ए इंटरसेक्शन बी कितना मुझे मिला टू, तो minus two. So which is what, four plus four is equal to eight minus two which is equal to six. So number of A plus number of, ठीक है, plus number of B minus number of A intersection B की वैल्यू क्या मुझे मिली six guys, which is equal to what, A union B. So number of A union B, देखा आपने। सो इस तरीके से हमने क्या कर दिया, यस, इस तरीके से हमने अपने क्वेश्चन को कर दिया simplify. So finally I can say that number of A union B is equal to number of A plus number of B minus number of A intersection B. Okay students, तो इस तरीके से हमने क्वेश्चन सॉल्व कर दिया। तो देखा जाए तो इसके अंदर टोटल सेवन क्वेश्चंस थे और सारे के सारे क्वेश्चंस मैंने इसको फिनिश कर दिया। I hope कि सबको अच्छे से समझा होगा। So students, previous question number five करने के बाद थोड़ा लेंदी था, टाइम लगा, बट कोई नहीं। चलो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स। क्या दिया है क्वेश्चन नंबर सिक्स में, क्या लिखा है कि if A and B are the subsets of the universal set where number of X मुझे दिया गया है फिफ्टी, पचास, नंबर ऑफ ए दिया गया है मुझे thirty five, guys number of B, it is all about formula. ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछे हैं, अच्छे से करना इसको। और number of A dash intersection B dash की वैल्यू दी है फाइव। अब मुझे क्या निकालना है, पहली value number of A union B. Yes, देखो बहुत आसान है कैसे, ये जो ये वैल्यू दी ना उसी को मैं यूज करने वाला हूं। देखो कैसे, ये जो हमारा number of A dash intersection B dash है, अगर आपको याद होगा मैंने आपको सिखाया था डी मॉर्गन्स लॉ, याद है De Morgan's law. So number of A dash intersection B dash क्या हो जाएगा, number of A union B का होल डैश। मतलब मैंने क्या किया, डैश को कॉमन लिया, एंड बेटा अगर डैश कॉमन हो जाएगा तो याद रखना कि जो भी हमारे पास ए और बी है उससे डैश निकल जाएगा और जो अंदर साइन है वो चेंज आएगा। अगर यूनियन है तो इंटरसेक्शन, इंटरसेक्शन तो यूनियन। देखा आपने, ए यूनियन बी का होल डैश आ गया। क्लियर? चलो, और भी मैंने आपको सिखाया था एक चीज कि कोई भी इवेंट और उसके कॉम्प्लीमेंट को ऐड करोगे तो आंसर हमेशा एक्स आता है, यूनिवर्सल सेट।
Yes, A plus A dash equal to X. किसी के लिए भी बी है तो B plus B dash equal to X, something is something plus something dash equal to X. मतलब कोई भी सेट और उसके कॉम्प्लीमेंट को अगर आप ऐड करते हो तो हमेशा उसकी वैल्यू बच्चों क्या आती है बच्चों, यूनिवर्सल सेट। इसका मतलब अगर ए डैश निकालना हुआ तो क्या हो जाएगा, एक्स माइनस ए। समझो इस फॉर्मूले को, अगर मुझे ए डैश निकालना हुआ तो क्या हो जाएगा, एक्स माइनस ए। तो वैसे ही अगर इस ए यूनियन बी को, समझो मैं क्या बोल रहा हूं, ए यूनियन बी को मैं पूरा ए मान के चलूं तो नंबर ऑफ ए डैश और नंबर ऑफ ए डैश, देखो नंबर ऑफ ए डैश क्या हो जाएगा, number of X minus number of A. तो number of X minus number of A, यहां पे ए कौन है सर, ए यूनियन बी है। So number of A dash intersection B dash. Clear? I hope कि सबको ये इतना क्लियर हो गया होगा। यस, जल्दी बोलना बच्चों मेरे, क्योंकि ये बहुत आसान क्वेश्चन है। A dash intersection B dash is equal to number of X minus number of A union B. अब बोलोगे कैसे आया ऐसा, देखो ना, मैंने A dash sorry A dash intersection B dash को लिख दिया, ए यूनियन बी का होल डैश। सो समथिंग का dash is equal to X minus वो सेट। अगर ए का डैश है तो एक्स माइनस ए, बी का डैश है तो एक्स माइनस बी, सी का डैश है which is equal to X minus C. अगर ए यूनियन बी का डैश है तो X minus A union B. देखा आपने, चलो वैल्यू पुट करो फटाफट। A dash intersection B dash की वैल्यू क्या है, 5 is equal to number of X कितना बेटा अपने पास 50 है, 50 minus number of A union B. अब ए यूनियन बी को भेज दो लेफ्ट में, माइनस का बन जाएगा प्लस, तो number of A union B हो जाएगा प्लस, यहां पहले ही से 50 है, 5 गया तो minus five. So finally number of A union B बोलो मुझे क्या मिल गया सर, 45। क्या मुझे मिला बोलो फटाफट, 45। तो हो गया 45। अब आपके पास अगर आपने ध्यान दिया होगा, अगर जिनको भी पता है फॉर्मूला, बोलो कौन सा फॉर्मूला सर, अरे एडिशन का फॉर्मूला, बोलो एडिशन का फॉर्मूला क्या था? यस, एडिशन का फॉर्मूला क्या था बच्चों? एडिशन का फॉर्मूला आपके पास नंबर ऑफ ए दिया है 35, सही ना, नंबर ऑफ ए दिया है 35, नंबर ऑफ बी दिया है 20, ए यूनियन बी आपने अभी निकाल दिया। सो आपको क्या निकालना है, इंटरसेक्शन। तो आप लोग जो सेकंड वाला निकालने जाओगे उसके लिए एक फॉर्मूला अप्लाई करो कि number of A union B is equal to number of A plus number of B minus number of A intersection B. तो जहां पे ए यूनियन बी कितना आपका 45, ए कितना है बेटा 35, चेक करो, प्लस नंबर ऑफ बी कितना है 20, minus number of A intersection B नहीं पता, वो तो निकालना है। कैसे मालूम पड़ा, जल्दी बोलना कैसे मालूम पड़ा गाइस। देखो ना ऊपर नंबर ऑफ ए कितना है 35, नंबर ऑफ बी कितना है 20। ओके चलो चलो फटाफट। सो ये हो जाएगा हमारा 45 is equal to 35 plus 20 55, minus number of A intersection B. So ये हो जाएगा number of A intersection B left में भेज दिया क्यों ये 55 है और ये 45 को राइट में भेजा minus 45। So finally number of A intersection B की वैल्यू मुझे क्या मिली सर? 10। तो ए इंटरसेक्शन बी की वैल्यू मुझे क्या मिली बच्चों? 10। ओके चलो चलो फटाफट, ओके आ जाओ। इतना होने के बाद अब मुझे क्या निकालना है? थर्ड वाला। बोलो क्या निकालना है बच्चों? Number of A dash intersection B. देखो इसको मैं यही साइड में कर रहा हूं, थर्ड वाला number of A dash intersection B. देखो जब कभी भी किसी एक पे डैश होगा घबराना मत, उसका फॉर्मूला कैसे बनाते हैं देखो सब लोग। उसका फॉर्मूला बनाने के लिए उसके बाजू में number of A intersection B लिख दो, लिख दो, कोई सोचो मत। उसके बाद मेरा डैश किस पे है? ए पे ना, तो बी पे नहीं है, तो जो पे नहीं है वही लिख दो। मतलब फॉर्मूला कैसे बनाने का इसका, कई लोग घबराते हैं सर फॉर्मूला याद ही नहीं होता है। तो अगर किसी एक पे डैश हो ना तो किस पे भी डैश हो फर्क नहीं पड़ता, पहले उसके बाजू में प्लस करके लिख दो उसका इंटरसेक्शन। मतलब अगर ए डैश इंटरसेक्शन बी है तो आप क्या लिखोगे? Plus A intersection B. A intersection B dash है तो भी क्या लिखोगे? Plus A intersection B. दोनों के केस में क्या लिखना है आपको बच्चों? ए इंटरसेक्शन बी साथ में। उसके बाद इक्वल टू के बाद क्या लिखना है वो इंपॉर्टेंट है। अगर क्वेश्चन के अंदर ए के ऊपर डैश है, अगर क्वेश्चन के अंदर ए के ऊपर डैश है गाइस, तो इक्वल के बाद लिखना है बी। अगर बी के ऊपर डैश है तो इक्वल के बाद लिखना है ए। समझ गए? So number of A dash intersection B plus A intersection B की वैल्यू क्या है सर? ए इंटरसेक्शन बी की वैल्यू अभी तो निकाली हमने सर, अभी तो निकाली, 45 है, is equal to number of B बराबर, नहीं तो यूनियन है, सॉरी सॉरी ये तो यूनियन था। आ, नीचे निकाला हमने इंटरसेक्शन, एक मिनट है, क्या है इंटरसेक्शन की वैल्यू देखना पड़ेगा, 10 है, मुझे इतना फील हो रहा है, यस ठीक है, एक मिनट, आ, हाँ हाँ आ, एक मिनट, यस स्टूडेंट्स 10 है तो हमने पुट कर दिया यहाँ पे 10। चलो फटाफट यहाँ पे हमने पुट कर दिया 10 इंटरसेक्शन के प्लेस पे, और नंबर ऑफ यहाँ पे क्या था बोलो फटाफट, ये नंबर ऑफ ए पे डैश था, बी लिखेंगे S S. Number of B कितना हमारे पास 20 है। चलो फटाफट उधर भेज दो तो क्या हो जाएगा number of A dash intersection B, बोलो 20 माइनस 10, बोलो 20 माइनस 10 क्या होता है सर 10। थोड़ा डायरेक्ट करेंगे क्योंकि ऑलरेडी हमने एक ही क्वेश्चन अभी तक किया हुआ है। अब जो दूसरा है, मतलब दूसरा इन द सेंस फोर्थ वाला, ए इंटरसेक्शन बी डैश है, देखो बच्चों फोर्थ वाला number of A intersection B dash, तो कैसे करोगे, पहले ही लिख दो इंटरसेक्शन, तो number of A intersection B, उसके बाद बचा कौन ए, क्योंकि बी के ऊपर डैश है तो ए को पकड़ेंगे, हो सकता है मैं बीच में आता हूं, सॉरी, देख लो सब लोग। So number of A intersection B dash प्लस ए इंटरसेक्शन बी तो टेन है, नंबर ऑफ ए कितना बेटा थर्टी फाइव है, है कि नहीं। सो फाइनली देखो सब लोग जल्दी से जल्दी, फाइनली हमारे पास वैल्यू क्या मिली सर, उधर भेज दिया तो number of A intersection B dash की वैल्यू मुझे मिल गई thirty five minus ten which is equal to twenty five. देखा आपने, यस। तो हमने चारों की चारों वैल्यू निकाल ली बहुत आराम से, बहुत इजी तरीके से। सो आई होप कि सबको एकदम इसको क्वेश्चन को समझ में आ गया होगा। सो गाइज आज के लेक्चर में ये दोनों क्वेश्चन करते हैं, दोनों क्वेश्चन फॉर्मूले के ऊपर बेस्ड थे, राइट, क्योंकि आगे के जो एक दो क्वेश्चन है थोड़े वर्ड प्रॉब्लम से, देखा आपने वर्ड प्रॉब्लम है, उसको मैं नेक्स्ट क्लास में करके दूंगा, क्योंकि मैं आराम आराम से थोड़ा थोड़ा सिखाऊंगा जिससे आपको एकदम डाउट क्लियर होता जाए। ठीक है स्टूडेंट्स, चलो thank you so much for watching this session, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, बाय बाय स्टूडेंट्स।